हेलो एवरीवन, मैं हूं मीनाक्षी और मेरे चैनल का नाम है OOMKAR RASOOI MAGICS। आज देखिए मैं इतनी डिलीशियस जो सब्जी बनाने जा रही हूं और उसका नाम जो है मैं आपको बाद में बताऊंगी। ये देखिए मैंने ली है लाल मिर्च, पाँच छः लाल मिर्च ली है, जिनके पीछे का जो है वो जो हिस्सा है वो मैंने काट दिया है, पीछे का डंठल जो होता है ना वो। और अब इसको दो हिस्सों में मैंने काट दिया है। ये दो हिस्सों में कट करने के बाद में अब देखिए इनका क्या करना है कि थोड़ा सा मैं इसमें डालूंगी धनिया पाउडर। धनिया पाउडर जो है वो मैंने साबुत नहीं लिया, दो फाड़ धनिया पाउडर लिया है। और धनिया पाउडर डालने के बाद अब इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे और इसको गर्म होने के लिए चढ़ा देंगे। अब थोड़ा सा इसको गर्म इसलिए कर रहे हैं कि जो रेसिपी हम बना रहे हैं उसमें जो है ये थोड़ा सा भीगा हुआ हो और ये फूल जाता है गर्म पानी में, तो इसीलिए हम इसको गर्म कर रहे हैं। थोड़ी देर गर्म करने के बाद अब हम देखिए आगे क्या करते हैं कि यहाँ मैंने ली है एक कढ़ाई दूसरी साइड में, यहाँ जो है गर्म हो रहा है हमारा जो ये धनिया और लाल मिर्च, और यहाँ मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, कढ़ाई में डाल दिया है पानी। अब पानी डाल के अब हम क्या डालेंगे इसमें, अब देखिए इसको है ना लगातार मैंने स्टर कर दिया है। और स्टर करने के बाद में अब ये इसीलिए स्टर किया जाता है ताकि ये फूल जाए। तो ये एक तरफ मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और ये कुछ टमाटर ले लिए हैं, पाँच छः टमाटर हैं। टमाटर जो हैं वो मैं इनका क्या करूँगी ये मैं आपको दिखा रही हूँ। पानी गर्म हो रहा है और इसमें टमाटर का जो अगला हिस्सा है ना वो मैंने कट कर दिया है, ताकि ये जो जितना भी मतलब ऊपर का जो होता है ना तो उसको कट करना चाहिए, ताकि जो गंदा है होता है टमाटर का थोड़ा बहुत हिस्सा वो निकल जाए। और इसके तीन चार जो हैं इस, इस तरह से बीच में से कट लगा के और इसको हम डाल देंगे कढ़ाई के अंदर। सारे टमाटर मैंने कढ़ाई के अंदर डाल दिए और थोड़ी देर उबलने के लिए रख दिए हैं। इसको उबाला आना है इसमें, और उबाला जब तक आ रहा है तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। ये मैंने paneer जो है वो घर में ही बनाया है और लगभग साढ़े चार सौ ग्राम के करीब paneer है। और इतना paneer देखिए चार बंदों के लिए इतना paneer, paneer तो लग ही जाता है। और एक नया तरीके का जो है आज मैं paneer बना रही हूँ और इस paneer का नाम है lal paneer. और lal paneer इतना अच्छा बनेगा, इतना डिलीशियस बनेगा कि आप कहेंगे कि वास्तव में ही जो है बनाते बनाते ही खाने का मन करने लगेगा और मुंह में पानी आ जाएगा। मैं जब बना रही थी ना तो इतना मतलब ऐसे लग रहा था कि मैं अभी इसको खा लूँ। और ये देखिए ट्रायंगल जो है उसमें पीस काट रही हूँ मैं और इसको आकार दे रही हूँ ट्रायंगल का। आप जो मन चाहा आकार आप दे सकते हैं, मैंने इसका ट्रायंगल आकार दिया है क्योंकि सिंपल paneer जो है वो मैंने बहुत बार जो है वो बनाया है। तो ये देखिए मैंने कढ़ाई पहले वो चढ़ाई थी, फिर मैंने जब देखा डालने के लिए तो मुझे यूँ लगा कि सारे पीसीज उसमें नहीं आएंगे, तो इसीलिए मैंने जो है फ्लैट वाली एक फ्राई पैन लिया और इसमें मैंने सारे के सारे पीसीज डाल दिए। और लो मीडियम जो है मैंने गैस कर रखा है, या ज़्यादा हाई भी नहीं करना, क्योंकि हम जब दूसरी चीज़ें साथ में संभालते हैं तो paneer जो है वो जलने का डर रहता है। तो ये देखिए यहाँ पर ये भी हमारे टमाटर जो हैं वो गल के तैयार हो गए हैं और इन टमाटरों को हम एक जो प्लेट है ना इसमें हम निकाल लेंगे सारे के सारे टमाटर। और यहाँ paneer जो है वो बन रहा है, इसको भी हमें बीच बीच में संभालते रहना है ताकि paneer नीचे न लग जाए। तो आप चाहें तो एक बार में काम कर सकते हैं, लेकिन मुझे थोड़ी सी और भी काम करने होते हैं, जल्दी होती है, तो इसीलिए मैं साथ साथ में सभी काम रखती हूँ। तो ये देखिए मैंने जो है सारे टमाटर ठंडे होने के लिए रख दिए हैं। और यहाँ मैं इसमें कढ़ाई में डाल दूँगी थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। और कम मुझे पानी लग रहा था तो इसीलिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर देती हूँ। तो थोड़ा सा पानी और मैंने इसमें डाल दिया। और यहाँ हमारे paneer जो हैं वो सोते हो रहे हैं। paneer को हमें बीच में संभालते इसीलिए रहना है ताकि ये नीचे ना लग जाए। और एक बार यदि paneer नीचे लग गए तो क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं तो इनका टेस्ट जो है वो कड़वा कड़वा सा होने लगता है। तो paneer का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो अब मैं इसको देख रही हूँ कि क्या ये मतलब आसानी से जो है वो paneer उठ रहे हैं। लेकिन जब मैंने देखा कि नहीं, इसकी सहायता से जो है झरने की सहायता से नहीं, तो मैंने फिर एक चम्मच और ये जो है लिया, तो इसकी सहायता से मैंने paneer को उठाया। क्योंकि कई देर जब हम लगा देते हैं ना तो बीच में इसको थोड़ा सा हमें स्टर करते रहना है। थोड़ा सा इसके ऊपर जो है तेल वगैरह, इस ये जो तेल मैंने डाला था यही तेल हम इसके ऊपर डिप कर देना थोड़ा, तो वो जल्दी सी हिल जाते हैं थोड़ा सा अपने स्थान से, तो वो जल्दी ही निकल जाते हैं paneer. तो ये जो है आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। और यहाँ मैंने paneer को जो है उलट पुलट कर दिया है और सभी जो टमाटर इनका मैंने छिलका जो है वो निकाल दिया है। और छिलका निकाल के छिलके को हम एक तरफ जो है वो फेंक देंगे, इस्तेमाल नहीं करेंगे। और बाकी जो टमाटर है इसका हम इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पानी भी हमारा उबाल आ गया है इधर, और पानी मैंने एक तरफ रख दिया। इस पानी का भी हम यूज़ करेंगे, मैं बताऊंगी आपको कि हमें इस पानी का कैसे यूज़ करना है। तो यहाँ मैं उठाने की कोशिश कर रही थी, देख रही थी कि क्या नीचे से बन गया, तो पहले बना नहीं था, अब ये देखिए बन चुका है, दोनों तरफ से अच्छी तरह से सिक चुका है। और ये मैंने डाल दिया है इसके अंदर और paneer को। और ये देखिए जो पानी है ना वो इसका टमाटर वाला वो भी वेस्ट नहीं हुआ, हमने उस पानी का भी इस्तेमाल कर लिया है। अब जो हमने लाल मिर्च और धनिया ये दोनों जो भिगो के रखे थे ना, तो इनको मैं ग्राइंडिंग जार में ग्राइंड करके ले आती हूँ। और ये मैंने पीस लिए हैं टमाटर भी, और यहाँ ये पीस लिया है मैंने धनिया और लाल मिर्च, इन सब का पेस्ट बना लिया है। अब हम देखिए कढ़ाई मैंने जो तेल था ना वो जो बचा हुआ था उसी का इस्तेमाल किया है और वो तेल मैंने चढ़ा दिया है। और मैंने डाल दी है एक जो है बड़ी इलायची, दालचीनी और ये खड़े मसाले मैं डाल रही हूँ। इसमें एक लौंग डाल दी है, चार पांच जो है मैंने डाल दी है काली मिर्च और मैंने डाल दिया है इसमें हरी इलायची, इसके भी मुंह खोल के मैंने इसमें डाल दिया है दो हरी इलायची, इलायची जो है मैंने डाली है। अब ये देखिए यहाँ मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा जीरा पाउडर और ये तड़क रहा है तब तक, और ये थोड़ा सा इनका फ्लेवर जो है इसके अंदर आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे कि जो भी चीज़ें जो हैं वो जब इसमें डालते हैं ना तो कोई भी ग्रेवी, तो मैं क्या करती हूँ कि इसको स्पेशली ढक्कन से थोड़ा ढक देती हूँ ताकि इसका जो है धुआं धुआं सा सारी किचन में ना फैले। तो किचन जो है वो साफ़ करनी बड़ी मुश्किल हो जाती है बार बार में यदि इसका तेल जो है उड़ता है तो। तो थोड़ा सा हम ढक के ही इसको जो मसाले वगैरह या कुछ भी चीज़ें हम डालें तो थोड़ा ढक के ही हम डालें तो ठीक रहेगा। तो ये मैंने जो है ढक के इसमें डाल दिया है और ये देखिए इसको स्टर कर रही हूँ और इसमें उबाला आ रहा है। उबाला आने तक हम इसका वेट करते हैं और तब तक हम इसको ढक के पका लेते हैं थोड़ा सा। और वहाँ जो है हमने जो paneer डाला था वो हमारा पकने के लिए मतलब थोड़ा सॉफ्ट होने के लिए तैयार है। तो क्योंकि पानी में इसलिए डाला ना सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए ये मैंने लिया है दही और डेढ़ जो है कड़छी के करीब मैंने दही लिया। इसको भी मैं थोड़ा सा थोड़ा सा एक बार में ही ग्राइंड कर लेती हूँ। और यहाँ मैंने कस्तूरी मेथी जो है वो तवे पे चढ़ा दी है। और ये देखिए कस्तूरी मेथी हो रही है हमारी गर्म। और थोड़ी जब हम थोड़ी सी इसको गर्म करके इसको क्रश करते हैं ना तो इसका टेस्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा आता है किसी भी सब्ज़ी में यदि हम डालेंगे तो। तो बार बार में मैं आपको यही बताती हूँ कि हम इसको जब कस्तूरी मेथी डालें तो गर्म करके ही डालें, थोड़ी सी नवाई करके। अब ये देखिए मैं जो है ग्राइंडिंग जार में मैंने जो है वो कर दिया है। और अब मैं इसको जो जितना भी ये जो है सामान वो इसमें डाल देती हूँ। ये देखिए पहले मैंने इसमें डाली कस्तूरी मेथी थोड़ी सी, और अब मैं जो ये दही है इसका जो पेस्ट मैंने बनाया था वो इसमें मैं डाल रही हूँ। तो इसको लगातार स्टर करते रहना है, क्योंकि यदि हमने इसको स्टर नहीं किया तो होगा क्या कि ये फट जाएगी दही। और थोड़ा सा जो है ग्राइंडिंग जार में पानी मैंने डाल दिया है और जितनी भी दही जो लगी हुई थी वो मैंने इसमें डाल दिया पानी डाल के। और ये मैंने डाल दिया है इसमें सौंठ पाउडर, थोड़ा सा सौंठ पाउडर डालने के बाद में अब इसको लगातार स्टर करते रहना है। ये मैंने अदरक का पाउडर जो है वो मैंने डाला है, ये भी मैंने सुखा रखा थी अदरक और उसका पाउडर बना लिया था। अब मैं इसको हिला रही हूँ लगातार लगातार आपको इसको स्टर करना है। ये देखिए उबाला थोड़ा सा आ गया है। और ये है लहसुन, थोड़ा सा लहसुन जो है उसका मैंने पेस्ट बना के रखा हुआ था तो ये मैंने डाल दिया। थोड़ी सी मैं, वैसे तो कलर बहुत अच्छा आया है सब्जी में, लेकिन फिर भी मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर और डाल दिया है और और भी ज़्यादा अच्छा कलर आए इसमें, इसीलिए। और लगातार स्टर करते हुए हमें जो है पन ग्रेवी को पकाना है। और ये देखिए कितनी उम्दा जो है वो इसका कलर आया है और कितना अच्छा इसका फ्लेवर आया है। और देखते ही मुंह में पानी आ रहा है, लगता है कि हम ग्रेवी के साथ ही रोटियां खा लें। और ये देखिए मैंने डाल दिया है नमक, और नमक का जो है मैंने आपको बता दिया था कि मैं कौन सा नमक इस्तेमाल करती हूँ। तो यदि आपने मेरी वीडियो नहीं देखी है तो मैं दोबारा से आपको बता दूँगी। और ये देखिए कितना स्पंजी स्पंजी सॉफ्ट सॉफ्ट जो है हमारे paneer जो है ये तैयार हो गया है, कितना नरम मुलायम और एक अलग ही मतलब paneer का जो रूप है वो एक अलग ही निखर के आया है। और ये देखिए जो पानी था इसको भी हम वेस्ट नहीं करेंगे, और जो हल्दी पा, पानी था ये ये भी हम इसमें डाल देते हैं। और लगातार स्टर करते हुए हमें इसको लगातार जो है हिलाना है। और ये देखिए एकदम ग्रेवी में जो निखार आया है, जो मतलब ग्रेवी बन के तैयार हुई है, मुंह में पानी आने वाला डिलीशियस। तो साथियों जो है बनाइए ये lal paneer अपने घर में जब भी आपका मन करे और मेहमान आए तो उसे भी खिलाइए। और प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। इसी से जो है ना मेरा हौसला बढ़ता है और पता लगता है जब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हो ना। ये देखिए क्या स्वादिष्ट जो है वो paneer बना है और देखते ही देखते मेरे मुंह में तो पानी आ गया और मेरा आ, मन कर रहा है कि मैं अभी जो है इसको खा लूँ और तुरंत ही मेरे से वेट नहीं हो रहा है। और ये देखिए मैं बच्चों को जो आवाज़ दे रही हूँ कि जल्दी आओ और जो है जल्दी फटाफट जो है खाना खाते हैं। और बहुत स्वादिष्ट लजीज बना है। और ऊपर से डाल दी मैंने थोड़े सा कस्तूरी मेथी जो बची हुई थी ना वो और मैंने डाल दिया। और थोड़ा सा मैंने गार्निश के लिए इसमें थोड़ा सा और मैं इसमें डाल देती हूँ कस्तूरी मेथी, क्योंकि इससे फ्लेवर जो है इन्हांस होता है। और ये देखिए गजब का जो है lal paneer बन के तैयार, कितना मुँह में घुल जाने वाला एकदम से। ये देखिए डालते डालते ही ये इतना मतलब टेस्ट इतना अच्छा और इतनी सुगंध आ रही है, पूरी रसोई जो है वो महक गई है। ये देखिए बन के तैयार हो गया है हमारा paneer, और एक अलग ही रूप में, एक अलग अंदाज में, और आप लोगों को पसंद ज़रूर आएगा।